तो दूसरों आज आमनों बात करने वाले हैं कि आप लोग एक्सिस मोबाइल एप के मादम से आप लोग मूचल फंड में इन्वेस्मेंट कैसे कर सकते हैं तो बहुत ही सिंपल वे हैं बस आपको वीडियो को लास दो दिखना है ताक दूसरों जब आप इन्वेस्मेंट करने के बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आ जाता है यहां पर आपको क्लिक करना है जो कि आपको यहां पर कौनर में मिल जाएगा यह वाला दूसरों होता है यहां पर आप सभी को क्लिक करना है तो चलिक करते हैं के बाद आपको यहां पर एक आप्सन मिलेगा इन्वेस् क्लिक करना है तो यहाँ पर आप में चाहते हैं उसको आपकी सठ्विन को सिट करना है और आप तो सिलेट कर सकते हैं तो जैसे अब सच करेंगे इंडेक्स में अभी करना चाहता हूं तो यहां पर इंडेक्स में उन्हें किया है तो यहां पर इंडेक्स में आरे तबिला सन लाइब करके आया है इंडेक्स फंट तो मैं अभी इसी को सिलेट कर लेता हूं अब दूसरों यह उसके बाद यहां पर जो भी ओंडिंग होंगी जो भी चीज़ें वह आप यहां पर देख सकते हैं जो रिस्क मीटर है बहुत थिल्डो यहां पर पैसा है वह आपका रिस्क बहुत ही कम है दोस्व आपको अपने हिसाब से मिचरफोन को सेलेक्ट करेंगा उसके बाद आपको पर इक आपसर मिलेगा इंवेश नाओ का आपको इनवेश नाओ पर ही क्लिक करना है अब दोस्तों यहां पर आपको इंडेफेस इस तरीके से आजाएगा यहां पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों जो म्यूचर फर्ण में इंवेस्टमेट होती है वो दो आप एक बार SIP को लगाते हैं और अपने डेट को सिलेट कर लेते हैं तो हर मंत आटोमेटिक ही आपका जो पैसा SIP में फिक्स कर दिया है जो भी आपने फिक्स किया है वो दोस्तों हर मैंने आपके अकाउंट से कट्रा रहेगा इसके लिए आपको कुछ क्लिक कर दिया है तो आप देख सकते हैं इसाइप पर क्लिक हो चुका है मतली कर सकते हैं दोस्तों क्यां जब तक यहांप करता रहेगा तब यहनाप पर सकते हैं आप मंतली करने बदोस्तों क हांप संब तक क्यंसे नहीं करेंगे तब तक आपका कटवाना चाहते हैं तो यहां पर मैं सिर्ट कर लेता हूं मालीजी 11 तारिक तो 11 में डाल दिया है मतलब दोस्तों हर मन्त की 11 तारिक को मेना पैसा एकाउंट से मेरे कटके में चला जाएगा इन्वेस्टमेंट टाइम फ्रेम भी दिखा रहा है मतलब यह दोस्तों आप लगभग डाल सकते हैं कि आप यहां पर यस या फिर नो का उपसर आएगा तो यहां पर अभी मैं स्क्रिप कर देना है आपको एक बार में फिर से रिपीट कर वा दे रहा हूं यहां पर दूस्तों आने के बार आपको S.I.P. अफिर लंब साम सेट करना है जिसमें भी आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उसके बाद आपका मंतली हो जाएगा उसके बाद आपको इमाउंट डाल ले रहा है और आपको जो S.I.P. है वो जब तक आप कैंसली ने करे सकते हैं आपको कितने टाइम तक इन्वेस्मेंट करना है तो वो लब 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 आप दूस्तों डाल सकते हैं उसके बाद यहां पर आपको नौमनी यस या फिर नो कर लेना है उसके बाद अगर आप नो करते हैं तो यहां पर आपको इस बॉक्स पर क्लिक करना है उसके बाद आपके नमर पर OTP आएगा आपको OTP को यहां पर fill up कर देना है दो दूस्व ओटीपी को fill up करने के बाद आपको यहां पर submit वाले button पर click कर देना है उसके बाद देख सकते हैं कि यहांपर successfully का यहां पर इसलिप आ चुकी है, यहां पर आपके mutual fund का नाम आ जाएगा, आपने जो भी date select किया, वो भी आ जाएगा, और number of SIP, number of SIP कोई नहीं है, क्योंकि जब तक आप cancel नहीं करेंगे, तब तर दुस्तों आपके SIP चलती रहेगे, दूस्तों इतना simple way है, आपको अपने SIP इसी तरीके से start करनी है, दूस्तों I hope आप समझ गया हूँगे कि आप access mobile app के मादम से, mutual fund में कैसे investment करते हैं, SIP के तुरू, तो I hope दूस्तों आपको समझ में आएगा, कि आप लोग access mobile app के मादम से, mutual fund में के investment कैसे करते हैं, अभी मैंने दूस्तों आपको SIP के मादम से बताया है, लेकिन आपको next part में आपको lump sum के मादम से बताऊँगा, कैसे आप लो, lump sum के मादम से करते हैं, पर दूस्तों अगर आपको इस process में जो भी मैंने बताया है, आपको, इसमें दूस्तों कोई confusion हो, या फिर कोई भी आपका doubt हो, या फ